इस लॉकडाउन ने तो जैसे लोगों की ज़िंदगी को रोक कर ही रख दिया था। मूवीज़ हो, मॉल हो, सिनेमा हॉल हो, क्रिकेट के फैंस भी शायद हाईलाइट देख देख कर अब तो पक चुके होंगे। लेकिन आज की खबर आप लोगों के बड़े काम की है। लॉकडाउन के चलते जहां 15 मार्च से ही इंटरनेशनल क्रिकेट पर रोक लगी हुई है, वहीं इसी बीच क्रिकेट फैंस के लिए एक राहत भरी खबर है। ये खबर भले ही इंग्लैंड से आई हो, लेकिन है तो राहत की ही बात। हाल ही में एक तस्वीर सामने आई है जिसमें टीम इंग्लैंड के साथ तीन मैचों की टेस्ट सीरीज खेलने के लिए वेस्टइंडीज की टीम मैनचेस्टर पहुंच गई है। इसे यही उम्मीद लगाई जा रही है कि पिछले दिनों से हाईलाइट देख रहे फैंस अब livecricket एक बार फिर से देख सकेंगे। हाल ही में मैनचेस्टर पहुंची वेस्टइंडीज के खिलाड़ियों की टीम का कोविड 19 टेस्ट किया गया। वो सभी को 14 दिन के लिए क्वारंटाइन में रखा गया है। सब कुछ ठीक रहा तो 8 जुलाई से ये टेस्ट सीरीज इंग्लैंड और वेस्टइंडीज के बीच खेली जाएगी। इस मैच को एजिस बाउल और ओल्ड ट्रैफर्ड में खेला जाएगा। सीरीज का पहला मैच 8 से 12 जुलाई के बीच एजिस बाउल में खेला जाएगा। वहीं दूसरा और तीसरा मैच 16 से 20 जुलाई और 24 से 28 जुलाई तक ओल्ड ट्रैफर्ड में खेला जाएगा। खिलाड़ियों के मैच के लिए भेजे जाने में पूरी तरह से एहतियात बरती गई है और जाने से पहले खिलाड़ियों का कोविड 19 का टेस्ट किया गया, जिसकी रिपोर्ट नेगेटिव आई है। वहीं पहुंचने के बाद भी खिलाड़ियों का वापस से टेस्ट किया गया है। ये मैच आईसीसी के नए नियमों के तहत होगा, जिनमें सलाइवा, घरेलू अंपायर और सब्स्टिट्यूट फील्डर का नियम सबसे अहम बताया जा रहा है। क्रिकेट खेलते वक्त जो नियम है ये क्या है, हम आपको बता देते हैं। सलाइवा की बात करें तो मैच खेले जाने के दौरान फील्ड एरिया में फील्डर या बॉलर सलाइवा से गेंद को नहीं चमका पाएंगे और ऐसा करने पर दोनों ही टीमों को दो बार चेतावनी दी जाएगी। लेकिन अगर फिर भी ऐसा बार-बार होता है तो सामने वाली टीम को पाँच रन एक्स्ट्रा दे दिए जाएंगे। अगर कोई फील्डर या गेंदबाज गेंद पर सलाइवा लगा देता है तो उसे साफ करने के बाद ही वापस यूज़ किया जाएगा। घरेलू अंपायर भी एक नियम है। इस नियम के अनुसार मैच के दौरान अंपायर घरेलू ही होगा ताकि किसी भी विदेशी अंपायर को सफ़र करने से रोका जा सके और कोरोना का खतरा कम किया जा सके। सब्स्टिट्यूट प्लेयर का ऑप्शन आईसीसी ने इसलिए किया है कि अगर किसी खिलाड़ी को कोविड 19 पॉजिटिव निकलता है तो उसकी जगह दूसरा खिलाड़ी जगह ले सकता है। ये नियम सिर्फ टेस्ट मैच के लिए लागू किया गया है। इंग्लैंड और वेल्स बोर्ड दोनों का ध्यान इस वक्त सिर्फ इस जगह पर है कि खिलाड़ियों और मैच से जुड़े सभी लोगों को सुरक्षित रख सके, क्योंकि पूरी दुनिया की नज़र इस मैच पर होने वाली है। क्योंकि इतने दिनों बाद फिर से कोई लाइव मैच होने जा रहा है जिसका दर्शक आनंद उठा सकेंगे। हालांकि इस मैच को लेकर तमाम एहतियात बरते जा रहे हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.